बिटेक करने बाद कोई नौकरी च्वाइन नहीं की है नो सर बिटेक कब पुरा हुआ आपका सर 2017 में पांस साल चार साल हो गए जी सर क्यों क्यों यह नौकरी मिली नहीं है आपने नहीं सर जब मैं आईसी बैंगलॉर में मैंने वहां पर रिसर्च वर्ड किया था सर और मेरा पहले से ही था कि मैं सिविल सर्विसेस के लिए जाओंगी इससे तो आपने धन कमाने के बहुत सारे आउसर त्याग दिये चार साल में आपने कितना धन उपारजन किया होता धन उपारजन करना ही सब कुछ नहीं है अगर आप अपने जॉब से सैटिस्फाई हो तब ही आप एक्सेलेंस हासिल कर सकते हो और खुश रह सकते हो ठीक है तो प्रशासका बनके आप कैसे संतोष हासिल करेंगी प्रशाशन में सर हम मुझे अपपॉर्चुनिटी मिलेगा कि मैं जो भी मेरे पास कैपसिटीज हैं कैपैबिलिटीज हैं उसको बहतर करकी यूटिलाइस कर सक ही है लेकिन सिविल सर्विसे से एक ऐसा एरिया है जो हमें अपॉर्चुनिटी देता है कि हम अपने वर्क का इंपैक्ट लोगों पर डारेक्ट देख सकें जो की मोटिवेशन है खुद में ही चाहा क्या राइट टु